अमेरिकन प्रेसिडेंट जो Biden जो हैं खुद चलकर आ रहे हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर के पास और जादू की जप्पी दे रहे हैं मोदी जी को।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की तरफ से Pakistan के ऊपर एक स्टेटमेंट आई है। वो पहुंचे हैं जापान जी सेवन समिट में शिरकत करने के लिए, इनवाइट किया गया और वहां पर उनको सर रेड कारपेट welcome दिया गया, रिसेप्शन दिया गया, वेलकम किया गया और बड़ी इसकी धूम मची हुई।
इमरान खान Pakistan के खिलाफ अमरीकियों से मदद मांगने लगे।
मेरे पास आओ मेरे दोस्तों एक किस्सा सुनो।
इमरान खान की अमेरिका से मदद की अपील, इमरान खान की मुबैना ऑडियो सामने आ गई है।
एक दूसरे को सबक सिखाने के चक्कर में तमाम लाइंस क्रॉस की जा रही हैं, तो याद रखिए Pakistan के साथ ये सब ना कीजिए।
और अगर कोई ये कहेगा कि अरे खान साहब आप तो जिंदा हैं, तो वो कहेंगे ये जीना भी कोई जीना है लल्लू।
इसकी रिफ्लेक्शन आपको नजर आ रही है जो उनको वहां पे मीडिया अटेंशन।
उन्होंने कहा जी Pakistan से तभी बात हो सकती है जब टेररिज्म पे कंट्रोल किया जाए।
उनका स्टैंड ये है कि एक ही वक्त में जो है वो पीस टॉक और एक ही वक्त में दहशतगर्दी साथ साथ जो है वो नहीं चल सकते।
अमेरिकन प्रेसिडेंट जो Biden जो हैं वो नरेंद्र मोदी जी के पास गए और रख के उनको जप्पी दी। जी हाँ, जादू की जप्पी, बिल्कुल।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है दोस्तों। सोशल मीडिया पर प्राइम मिनिस्टर मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो Biden की मुलाकात का वीडियो खूब वायरल हो रहा है। आपको पता है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को जापान के हिरोशिमा में जी सेवन की बैठक में शामिल होने के लिए पहुंचे। बैठक में अमेरिका के राष्ट्रपति जो Biden भी हिस्सा ले रहे हैं। Biden जैसे ही वहां पहुंचे, वहां पीएम मोदी को देखते हुए उनके पास जा पहुंचे और उन्हें गले लगा लिया। सोशल मीडिया पर यह वीडियो खूब वायरल हो रहा है। प्रधानमंत्री हिरोशिमा में वर्ल्ड लीडर से मिले। French president Emmanuel Macron, Japan के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा और यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से भी मिले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को जापान के हिरोशिमा में क्वाड देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ बैठक की। इस दौरान प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा, हमें 2024 में भारत के क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबान करने में खुशी होगी। वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति जो Biden ने कहा, मेरे विचार से हमने पिछले दो वर्षों से अच्छी प्रगति की है।
बात हम करेंगे नरेंद्र मोदी जी की, जो कि आजकल जी जापान में है और वहां पर जी सेवन समिट में गए हैं, जाहिर है, लेकिन ये कर क्या रहे हैं?
जी, अमेरिकन प्रेसिडेंट जो Biden जो हैं वो नरेंद्र मोदी जी के पास गए और रख के उनको जप्पी दी। जी हाँ, जादू की जप्पी, बिल्कुल मुन्ना भाई एमबीबीएस। हाँ जी, तो जादू की जप्पी तो दे दी मोदी जी को और मोदी जी ने जो Biden को, लेकिन पूछना ये था कि जब खान साहब थे तो ये चाचा जी फोन ही नहीं उठाते थे जो Biden, मतलब अजीब इन्होंने तमाशा लगा के रखा था। और खान साहब बार बार कहते थे जी मेरा फोन उठा लो, लोगों से कहलवाते थे मेरा फोन उठा लो, वहाँ के सेनेटर्स को कहते थे फोन उठा लो, पाकिस्तानी कम्युनिटी से कहते थे कि जो Biden से कह के फोन उठा ले, लेकिन मजाल है जो इन्होंने फोन उठाया। और अब यहाँ पर खुद चलकर आ रहे हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर के पास और जादू की जप्पी दे रहे हैं मोदी जी को। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है सब कुछ। लेकिन खैर मोदी जी जो हैं जी वो बिल्कुल जापान में हैं और जाते के साथ ही उन्हें सबसे पहले Pakistan को याद किया और उन्होंने कहा जी Pakistan से तभी बात हो सकती है जब टेररिज्म पे कंट्रोल किया जाए। Terror and talk can not go together, ये वाला सेंटेंस मुझे बड़ा पसंद आता है। लेकिन बात सारी ये है कि जी टेरर पे तो टॉक हो सकती है ना, आप मतलब terror and talk can not go together, I can understand, लेकिन आ, आप मुझे ये बता दीजिए कि आप बैठ के उस पर बात तो कर सकते हैं ना, आप मतलब प्लान करते हैं कैसे रोका जाए इन, इन, ये जो यहाँ पे आ, बहुत सारे वो है ना नॉन स्टेट एक्टर्स जो हम बोलते हैं, तो उसके ऊपर बात हो सकती है, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए बात हो सकती है, और कई और दूसरी चीजें। और दूसरा ये कि हमारी एजेंसीज जो है वो कोशिश कर रही हैं, आप शुरू तो किया है उन्होंने, आप केपीके में देख लीजिए, आप टीटीपी को कंट्रोल करने के लिए और वहां पे कई ऑपरेशंस चल रहे हैं, तो वो भी न्यूज आ रही है और मेरा ख्याल है कि भारत भी उस न्यूज के ऊपर यकीनन नजर बना के रखा होगा।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की तरफ से Pakistan के ऊपर एक स्टेटमेंट आई है, वो पहुंचे हैं जापान जी सेवन समिट में शिरकत करने के लिए, इनवाइट किया गया और वहां पर उनको सर रेड कारपेट welcome दिया गया, रिसेप्शन दिया गया, वेलकम किया गया और बड़ी इसकी धूम मची हुई है। और उसी के साथ उन्होंने Pakistan के हवाले से निकी एशिया में उनका एक इंटरव्यू पब्लिश हुआ है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि Pakistan के साथ हम बायलैटरल और नॉर्मल रिलेशंस रखना चाहते हैं, जैसे नेबरिंग कंट्रीज के बीच होते हैं, और कॉन्ड्यूसिव एनवायरनमेंट डिपेंड करता है Pakistan पर, जो कि आप हालात वगैरह दहशतगर्दी चलती रहती है, वो उसकी उन्होंने बात की।
थैंक यू जी। ये <clears throat> जो मोदी साहब का ट्रिप है और उनकी जो स्टेटमेंट है, मैं उस हवाले से बड़ी डिस्कशन हो रही है इंटरनेशनल मीडिया में और इंटरनेशनल सर्कल्स में जो इंडिया Pakistan रिलेशन में इंटरेस्टेड हैं। तो पहली बात यह है कि जो उनको रेड कारपेट प्रोटोकॉल या जो एहतराम दिया गया है, वो ज़ाहिर है आप जब एक मुल्क जो है वो इतने अरसे बाद एक इतने बड़े क्लब में शामिल हो रहा है, जो कि बुनियादी तौर पे दुनिया के मामलात को एक तरीके से कंट्रोल करने वाला क्लब है। तो उसकी अहमियत का वैसे भी जो है एक आप कोई किसी किस्म का प्रोटोकॉल दें या ना दें, वो ज़ाहिर है कहीं गुना कहीं दर्जे बढ़ जाती है अहमियत। तो उस हवाले से ज़ाहिर है कि इसमें जो है ये इसकी रिफ्लेक्शन आपको नज़र आ रही है, जो उनको वहाँ पे मीडिया अटेंशन <clears throat> या जो प्रोटोकॉल जो लोकल ऑफिशियल्स की तरफ से और इस तरह मिल रहा है। और तीसरा ये है कि जापान चूँकि बेसिकली इसको होस्ट कर रहा है, तो जापान के साथ ज़ाहिर है एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में है इस वक्त इंडिया, जो कि अल्टीमेटली एक international kind of strategic partnership है, जो साउथ चाइना सी और इंडो पैसिफिक और पैसिफिक सी में जहाँ के जापान एक बहुत बड़ा प्लेयर है। तो इस हवाले से ज़ाहिर है उनका भी एक फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने एक न्यूली फाउंड पार्टनर को जो है वो किस तरीके से एकोमोडेट करते हैं और उसको हाईलाइट करते हैं। तो इसलिए ये है कि ये सारी चीज़ें जो है ना, ये अब आपको इस तरह की खबरें अक्सर मिलेंगी। ये मैं काफ़ी अरसे से ज़िक्र कर रहा हूँ गुज़श्ता चार पाँच सालों से कि जो कोई ख़बर नहीं रहेगी कि जी फ़लाँ फोरम पे इंडिया को ये प्रोटोकॉल मिल गया, फ़लाँ फोरम का इजलास इंडिया में हो गया, या किसी इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक फोरम पे या पॉलिटिकल फोरम पे जो है उनकी जो अहमियत है। क्योंकि वो मैंने पहले अर्ज़ की थी कि इंडिया जो है ना, एक सीलिंग जो होती है किसी भी मुल्क या पर्सन फॉर that purpose के आगे, उसको वो तोड़ चुका है। और वो अब इस इंटरनेशनल इम्पॉर्टेंट जो क्लब है उसका मेंबर है। अब उसकी मुख्तलिफ जो है ना जहतें हैं, कहीं ये जी सेवन एट है, कहीं जी ट्वेंटी है, कहीं जो है वो एशिया पैसिफिक, कहीं जो है।